भगवान शिव और माता पार्वती भक्ती के लिए यूं तो सभी दिन और महीने महत्व पून है, लेकिन सावन के महीने का विशेश महत्व है, सावन का महीने पूरी तरह से भगवान शिव की भक्ती के लिए ही समर्पित है, सावन के महीने में पढ़ने वाले मंगलवार का भ अगर कोई संतान प्राप्ति की इच्छा से भी इस वरत को रखता है, तो उसकी मनोकामना जल्द पूरी हो जाती है, ऐसी मान्यता है कि इस वरत को रखने से सुहागिन महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, साथ ही अगर किसी के दामपत्य जीवन में समस्या चल रही है तो उनके लिए भी यह वरत बहुत मंगलकारी रहता है, व अपने समस्त अपराधों के लिए एवं पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा मांगना चाहिए, इस वरत और पूजा को परिवार की खुशी के लिए लगातार पांच वर्षों तक किया जाता है, अत्शास्त्रों के अनुसार यह मंगला गौरी वरत नियमों के अन पांच साल तक मंगला गौरी पूजन करने के बाद पांचवें वर्ष के सावन के अंतिम मंगलवार को इस वरत का उद्यापन करना चाहिए, जोतिश शास्त्र के अनुसार जिन पुरुशों की कुंडली में मांगलिक योग है, उन्हें इस दिन मंगलवार का वरत रखकर भ अंपत्य जीवन में खुशहाली आएगी, मंगला गौरी वरत पूजा विधी मंगलवार के दिन सुबह जल्दी उठें और स्नान आदी करने के बाद वरत का संकल्प लें, इसके बाद अपने घर के मंदिर को अच्छे से साफ कर लें और मा पार्वती और भगवान शिव की प्रतिमा समर्पित करें, इसके बाद मा पार्वती को लाल रंग के वस्त्र अर्पित करें, फिर आटे का दीपक बना कर दिया जलाएं, साथ ही उनकी पूजा अर्चना विधी विधान के साथ पूजा करें, इस वरत को सभी पूजन सामगरी रख लें, सभी पूजन सामगर जैसे सोलह की संख्या, जैसे पान सुपारी लॉंग, इलायची फल, पान, लड्डू, सुहाग की सामगरी और चूडियां, इसके अलावा पांच प्रकार के मेवे और साथ प्रकार का अन भी रख लें। इस वरत को करने से माता पार्वती और भगवान शिव की कृपा प्राप्त होती है। मंगला गौरी वरत को बहुत ही शुभ फलदाई बताया गया है। आईए जानते हैं इस बार कितने मंगला गौरी वरत होंगे, साथ ही जानते हैं इस वरत की क्या है। तारीख वरत डेट तीस जुलाई पहला मंगला गौरी वरत तीस जुलाई दूसरा मंगला गौरी वरत छे अगस्त तीसरा मंगला गौरी वरत तेरह अगस्त चोथा मंगला गौरी वरत मंगला गौरी वरत के शुभ मुहूर्त 23 जुलाई 2022 सर्वार्थ सिध्ध योग सुभह ज्यो पार्ट मर्टीम पीस से दोपहर बारादा बारा मिनट तक। गौरी विवाह बाधाम, नाशय स्वाह मंगला गौरी वरत महिलाएं अखंड सौभाग्य के लिए रखती हैं, साथ ही घर परिवार में सुख शांती और समरिध्ध बनी रहे, इसके लिए भी यह वरत रखा जाता है। मंगला गौरी वरत विधी मंगला गौरी वरत के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदी के बाद वरत का संकल्प लें। इसके बाद भगवान शिव के मंदिर में जाकर शिवलिंग पर जल चढ़ाएं और माता गौरी के सामने घी का दीपक जला कर रखें। इस बात का ध्यान रखें कि माता पारवती को सोलह श्रंगार का पूरा सामान अर्पित करें। साथ में अक्षत फूल फल और मिठाई का भोग लगाएं। अंत में धूप दीप नैवेद्य आदी चढ़ाएं। इसके बाद दोनों पती-पतनी माता पारवती और भगवान शिव की परिक्रमा करें। अंत में मंगला गौरी वरत कथा का पाठ भी करें। मंगला गौरी वरत कथा पौराणिक कथा के अनुसार एक समय की बात है। एक शहर में धरमपाल नाम का एक व्यापारी रहता था, उसकी पत्नी काफी खुबसूरत थी और उसके पास काफी संपत्ती थी, लेकिन उनके कोई संतान नहीं होने के कारण वे काफी दुखी रहा करते थे। परिणाम स्वरूप उसने अपनी पुत्री के लिए एक ऐसे सुखी जीवन का आशीरवात प्राप्त किया था, जिसके कारण वह कभी विधवा नहीं हो सकती थी। करती हैं तथा गौरी व्रत का पालन करती हैं और अपने लिए एक लंबी सुखी तथा स्थाई वैवाहिक जीवन की कामना करती हैं, जो महिला उपवास का पालन नहीं कर सकती, वे भी कम से कम पूजा तो करती ही हैं। इस कथा को सुनने के बाद विवाहित महिला अपनी सास तथा ननद को सोलह लड़ू देती हैं। इसके बाद वे यही प्रसाद ब्राहमन को भी देती हैं। इस विधि को पूरा करने के बाद वृती सोलह बाथी वाले दिये से देवी की आरती करती है। वृत के दूसरे दिन बुधवार को देवी मंगला गौरी की प्रतिमा को नदी या पोखर में विसरजित कर दी जाती है। अंत में मा गौरी के सामने हाथ जोड़ कर अपने समस्त अपराधों के लिए एवं पूजा में हुई भूल चूक के लिए क्षमा मांगना चाहिए। इस व्रत और पूजा को परिवार की खुशी के लिए लगातार पांच वर्षों तक किया जाता है। अतशास्त्रों के अनुसार यह मंगला गौरी व्रत नियमों के अनुसार करने से प्रत्येक मनुष्य के वैवाहिक सुख में बढ़ोतरी होकर पुत्र पौत्रादी भी अपना जीवन सुख पूर्वक गुजारते हैं। ऐसी इस व्रत की महिमा है कथा सुनने के बाद सोलह लड़ू अपनी सास को तथा अन्य सामगरी ब्राह्मन को दान कर दें। पांच साल तक मंगला गौरी पूजन करने के बाद पांचवें वर्ष के सावन के अंतिम मंगलवार को इस व्रत का उद्ध्यपन करना चाहिए। कर फर सकनतना ज्रत का उद्ध्यपन कर का सहिं।